हेलो दोस्तों, नमस्कार, कैसे हैं आप सब। आज हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं एक शर्ट की cutting. तो यहाँ पे हम 32 इंच चेस्ट की जो cutting है शर्ट की वो आपके साथ शेयर करेंगे। तो यहाँ पे शर्ट की जो चेस्ट है वो 32 है, कमर 26 है और जो हिप है वो 34 इंच है। तो हाफ में 17 इंच है, तो टो, टोटल में ये 34 है। गला हमने यहाँ पे आगे का छः, पीछे का सात और विंटर के सूट का छः आगे का और पीछे का पाँच रखना है। बाजू के भी दो नाप हैं, क्वार्टर हमारे पास सत्रह इंच है और फुल हमारे पास ट्वेंटी इंच है। घेरा हमने अठारह इंच रखना है और जो इसकी शर्ट की लेंथ है वो इकतालीस इंच है। तो यहाँ पे ये सारा मेजरमेंट है। तो यहाँ पे शर्ट की cutting करना शुरू करते हैं। आगे वाले हिस्से को पहले हमने हाफ में कर लेना है। ये हमारा जो फ्लावर बना हुआ है ये आगे वाले हिस्से में है, इसको हमने हाफ में कपड़े को फोल्ड कर लेना है। उसके बाद फिर इसके मार्किंग हम करेंगे। तो देखिए कपड़े को मैंने इस तरह सेट कर लिया है सबसे पहले, और यहाँ पे पहले इसकी लंबाई लगाते हैं। सबसे पहले हमने शर्ट की लंबाई लगानी है। नीचे से हमने इसको, इसका जो नीचे का डिज़ाइन है वहाँ से नाप कर ऊपर की तरफ 41 इंच हमने इसकी लंबाई लगा ली है। यहाँ पे हम तीरे का निशान लगाएंगे। तीरा इसका छः इंच रखना है हमने। अगर आप डीप गला पहनते हो तो साढ़े पाँच रखना है, लेकिन अगर आप नॉर्मल गला पहनते हो तो छः इंच रखना है। यहाँ पे छः इंच तीरा हमने लगा लिया है और यहाँ पे इस निशान को हम सीधा कर लेते हैं। यहाँ पे अब नीचे की तरफ हमने बॉक्स बनाना है। जो बॉक्स बनाना है वो भी छः इंच का ही बनाना है, इससे ज़्यादा यहाँ पे नहीं लगेगा क्योंकि ये बहुत ही छोटा नाप है। इस लाइन को हम सीधा कर लेते हैं और इस बॉक्स को हम इस तरह रेडी कर लेंगे। तो यहाँ पे हमारा चेस्ट का नाप लगेगा। यहाँ पे हमने 16 इंच चेस्ट का नाप बनाना है, तो 8 इंच हाफ में आ जाएगा। यहाँ पे 8 इंच का निशान लगा लेते हैं और यहाँ से हमने एक इंच, एक से लेकर सवा इंच की काट हमारी डलेगी, क्योंकि ये छोटा नाप है तो यहाँ पे सवा इंच तक ही काट डलेगी, इससे ज़्यादा काट हमने नहीं डालनी है। ये निशान इस तरह लग गया है। अब हम इसकी कमर का निशान लगाते हैं। आर्म होल की cutting यहाँ पे 6.4 इंच हो जाएगी टोटल में। यहाँ पे हमने इसका जो कमर का निशान है वो यहाँ पे लगा लेंगे साढ़े सात पे। तो जो आर्म होल कैसे निकाला है वो मैं आपको बताऊंगी। यहाँ से टोटल हमारा साढ़े चौदह इंच नीचे की तरफ हिप का लग जाएगा। तो पहले यहाँ पे हम लाइनें सीधी कर लेंगे। आर्म होल का जो निशान है वो कैसे लगाया है, आर्म होल कैसे निकालते हैं वो वीडियो के एंड में मैं आपको दिखाऊंगी। तो वीडियो को आप पूरा देखिएगा, आर्म होल निकालने का पूरा तरीका आपके साथ शेयर करूंगी। तो यहाँ पे हमने तीनों निशान पूरे कर लेने हैं। यहाँ पे कंप्लीट कर लिया है मैंने, हिप का, कमर का और छाती का। तो यहाँ पे अब हम मार्किंग करेंगे। अब हम कमर लगा लेते हैं। यहाँ पे तेरह इंच के करीब हमारी कमर है, उसका मार्क कर लेंगे। जितनी भी आपकी कमर होगी आप उसी हिसाब से निशान लगाइएगा। यहाँ पे हिप का निशान लगा लेते हैं।
यहाँ पे हमने सत्रह इंच के करीब हिप है हमारी, तो यहाँ पे लगा लिया है निशान। इन तीनों निशान को हम आपस में मिला लेते हैं। देखिए मैं चेस्ट का हिसाब बता रही हूँ, कमर और हिप का निशान बराबर आपका ये ऐसे नहीं हो सकता कि यही होगा, अलग भी हो सकता है। जितना भी आपका हो वो आप लगाइएगा। यहाँ पे हमने इसको दो इंच एक्स्ट्रा रखते हुए निशान आगे लगा लेना है। तो ये हमारी मार्किंग हो गई है। अब हमने नीचे जो चाक हैं हमारे उनको भी सीधा कर लेना है। अब हम घेरे का निशान लगा लेंगे। घेरा हमारा यहाँ पे अठारह इंच है, तो यहाँ पे घेरे का निशान लगा लिया है, दो इंच एक्स्ट्रा लगा लिया है। इस निशान को हम यहाँ नीचे वाले निशान से मिला देंगे और ये हमारी शर्ट की मार्किंग हो चुकी है। यहाँ पे मैंने आपको पूरी मार्किंग करके दिखाई है, सेम इसी तरह आपने कर लेनी है। ये हमारा बत्तीस इंच शर्ट की नाप का मार्क सारा हो चुका है। अब हमने इसको कर लेना है कट। सेम हम जहाँ पे जहाँ पे हमने निशान लगाए हैं उसी निशान के ऊपर से इसको काटना शुरू करेंगे और इसकी cutting हम कर लेते हैं। जो पीछे वाला पल्ला है वो सेम इसी नाप का काटना है और जो इसमें आगे काट जो अपर चेस्ट की cutting वगैरह होनी है वो सारी मैं आपको बताऊंगी। आप वीडियो को पूरा फॉलो कीजिएगा, यहाँ पे आपने बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है। अगर आप बीच में स्किप करोगे तो यहाँ पे जो tips हैं वो निकल जाएंगी और फिर आपको cutting में प्रॉब्लम होगी। तो लीजिए यहाँ पे शर्ट की cutting हो चुकी है, यहाँ पे इसे हटा देते हैं यहाँ से और पीछे वाला जो कपड़ा है, पीछे वाला पल्ला है, उसको हम कपड़े को फोल्ड करेंगे। ये हमारी बैक है, इसे भी हम हाफ में पहले फोल्ड कर लेते हैं, उसके बाद फिर इसके ऊपर कप-, कपड़ा रखते हुए cutting करेंगे। लीजिए मैंने यहाँ पे इसे फोल्ड कर लिया है। अब जो आगे वाला हिस्सा है उसे पीछे वाले हिस्से के ऊपर रखते हुए हम इसे सेम बराबर रख के काट लेंगे। नीचे का जो डिज़ाइन है वो आपने मैच कर लेना है। अगर प्लेन है तो कोई टेंशन नहीं है, लेकिन अगर डिज़ाइन है तो उसे आप बराबर करके ही रखें। लीजिए यहाँ पे हमने इसे बराबर करके रख लिया है। अब हम इसकी करते हैं cutting, सेम इसी के ऊपर रखते हुए। अब लीजिए शर्ट की cutting हो चुकी है, हम इसे यहाँ से हटा देते हैं। और यहाँ पे अपर चेस्ट का जो निशान है वो मैं आपको लगाना बताऊंगी। यहाँ पे मैं आपको बिल्कुल पास करके बता रही हूँ। यहाँ पे हम एक इंच ऊपर से ऊपर से एक इंच का निशान लगाना है और यहाँ पे इसको हल्की सी गुलाई दे देनी है।
ये हमारा अपर चेस्ट का निशान लग चुका है। ये हमारा सिर्फ आगे वाले हिस्से में लगेगा, ये पीछे वाले हिस्से में नहीं लगेगा। और यहाँ पे अब हम करनी है इसकी कटिंग। तो क्या करते हैं, आगे वाले हिस्से को तो काटेंगे लेकिन पीछे वाले हिस्से को यहाँ से हटा देते हैं। कहीं गलती से वहाँ पे कट लग गया तो मुश्किल हो जाती है बाद में। इसे सेट करते हुए हमने अपर चेस्ट की जो मार्किंग की है उसे काट लेना है। यहाँ पे छोटे नाप में एक इंच की काट डालते हैं, लेकिन जब नाप बड़े हो जाते हैं फिर उसकी कटिंग बिल्कुल अलग होती है, वो मैं आपके साथ आगे शेयर करूँगी। तो यहाँ पे ये कटिंग हो चुकी है। अब हम इसे हटा देंगे और पीछे वाले गले की कटिंग भी कर लेंगे। यहाँ पे गले की चौड़ाई हमने ढाई इंच के करीब रखनी है टोटल, तो दो इंच का निशान लगाते हैं और यहाँ पे पाँच इंच की डीपनेस लगाते हुए हम गले को काट लेंगे। तो गले की कटिंग हमने इस तरह कर लेनी है। तो ये पाँच इंच डीप गला है, बहुत छोटा गला बना रहे हैं हम, तो इसलिए तीरा हमने हाफ इंच ज़्यादा भी रखा है। तो इसे बराबर रख के एक बार दिखा देती हूँ। इस तरह हमने इसकी कटिंग कर ली है। ये देखिए कटिंग हमारी परफेक्टली हो चुकी है शर्ट की। इसे इकट्ठा कर देते हैं यहाँ से। अब हमने यहाँ पे स्लीव की कटिंग करनी है। ये मेरे पास जो साइड से कपड़ा बचा है तो ये स्लीव के लिए है। यहाँ पे ये देखिए इसका हाफ कर लेना है, हाफ करके फिर इसको कट करेंगे। पहले हम स्लीव की लंबाई लगा लेते हैं। यहाँ पे ट्वेंटी इंच हमारी स्लीव है, तो एक पीस यहाँ पे काट लेते हैं। ये एक बाजू बनेगी और सेम इसी नाप की दूसरी बाजू भी हमने काटनी है। तो यहाँ पे एक पीस निकाल लिया है और दूसरी साइड से इसके ऊपर रखते हुए हम दूसरा पीस भी काट लेंगे। ये कपड़ा एक्स्ट्रा है, इसे निकाल देते हैं क्योंकि यहाँ पे ये इसकी डिज़ाइन के साथ मैच नहीं हो रहा है। तो इस तरह हमने इसे कट कर लेना है और सेकंड पीस भी सेम इसी तरह काट लेंगे। अब देखिए दो पीस मैंने यहाँ पे काट लिए हैं, लेकिन इसकी चौड़ाई थोड़ी कम है। यहाँ पे साइड से जो कपड़ा निकला था वो मैंने इसके साइड में लगा दिया है। यहाँ पे तीन इंच armhole को डाउन करेंगे। यहाँ पे तीन इंच हमने डाउन कर लिया है और यहाँ पे अब हम जो इसका armhole है उसका निशान लगा लेंगे। ये सेवन पॉइंट एट इंच है, तो इसे हम इस तरह मार्क कर लेते हैं। तो ये हमारा इस तरह armhole की मार्किंग हो चुकी है। यहाँ से नीचे से चार इंच लगाते हैं और इसे हम इस तरह बराबर करते हुए कट कर लेंगे। तो लीजिए यहाँ पे हमारी बाजू की मार्किंग भी हो चुकी है। इसी तरह आपने कर लेनी है मार्किंग और अब इसे हम काट देते हैं। तो ये बिल्कुल छोटा सा जोड़ आया है, ये बिल्कुल अंडरआर्म के नीचे आ जाएगा, ये दिखेगा नहीं बिल्कुल भी और बाजू आपकी परफेक्टली बन जाएगी। तो यहाँ पे आगे की तरफ आपने क्वार्टर इंच की यानी कि पौने इंच की पॉइंट सेवन फाइव इंच की काट डालनी होती है। ये जोड़ डालने के बाद डालेंगे, जब हमारा जोड़ लग जाएगा उसके बाद इसकी ये वाली काट हमने डालनी है। तो ये वाला निशान हमारा सिलाई का है। इस तरह हमारी ये बाजू की कटिंग हो चुकी है। यहाँ पे मैं आपको armhole निकालना बता देती हूँ कैसे निकालना है। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हमारी बत्तीस इंच कम छाती का नाप है, बत्तीस इंच टोटल छाती का नाप है। इसे हमने पाँच से डिवाइड कर देना है।
तो यहाँ पे हमारे पास 6.4 इंच आ जाएगा। तो ये हमारा 6.4 आया है तो इसमें हम एक इंच प्लस कर लेंगे मार्जिन का। तो ये हमारे पास 7.4 इंच आ जाएगा। 7.4 इंच है जो हमारा आर्म होल टोटल कटेगा। तो हम इसे राउंड फिगर 7.5 ले लेते हैं।
आर्म होल हमारा 7.5 आ गया है, लेकिन cutting ऐसे नहीं करनी है। cutting जो होगी इसकी 6.4 की होगी। यहाँ पे हमने cutting 6.4 इंच की करनी है। रेडी आर्म होल होगा जो वो 7.5 का होगा और आगे की काट डलेगी, फिर ये हमारा रेडी 7.5 रह जाएगा। तो इसी तरह आपने इसका आर्म होल निकालना है।
तो यहाँ पे आर्म होल आपने इस तरह निकाल लेना है। तो लीजिए शर्ट की cutting हमारी हो चुकी है। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो आप हमें कमेंट करके बताइए। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आप इसी तरह cutting को फॉलो करेंगे तो आपके सूट की cutting भी परफेक्टली हो जाएगी और बहुत ही परफेक्ट ये सूट बनेगा। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आगे किसी और cutting के साथ मिलते हैं, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।